दोस्तों नमस्कार, आपने देखना चालू कर दिया है मेरे YouTube channel farming knowledge का एक बहुत ही बेहतरीन वीडियो, जिसका टॉपिक है कि हम अपने तालाब में अगर कॉमन कार्प मछली का पालन करते हैं तो उससे हमको क्या फ़ायदे हैं और क्या नुकसान है। दोस्तों दोस्तों आज हम आपको इसी विषय में, इसी कॉमन कार्प मछली के बारे में संपूर्ण ज्ञान देने का प्रयास करेंगे भाइयों। तो वीडियो पर बने रहें। वीडियो अगर अच्छा लगता है तो लाइक करें, चैनल पर नए हैं भाइयों तो चैनल को सब्सक्राइब करें। जैसा कि आप जानते हैं, यह कॉमन कार्प मछली आपके तालाब के सबसे निचली तली में यानी कि सबसे बॉटम में रहती है और वहीं पे अपना भोजन संग्रह करती है और अपना बढ़वार बढ़ाती है। दोस्तों इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं आपके तालाब में रहने के, तो कुछ नुकसान भी है। पहले हम फ़ायदे बताते हैं दोस्तों, उसके बाद हम नुकसान के बारे में चर्चा करेंगे। तो फ़ायदे क्या हैं कि आपको जब भी मछली लें, फ़ायदे तब होंगे जब भी आप इसका सीड लें तो आपको पता करना होगा दोस्तों कि जो हम सीड ले रहे हैं अपने कॉमन कार्प मछली का, भाइयों उसका ब्रूडर जो है वह चार साल, पाँच साल, तीन साल पुराना हो, तब जा कर के आपके कॉमन कार्प मछली का ग्रोथ अच्छा होगा। ये हम आपको सामान्य जानकारी दे दिए। जिस समय आपको सीड लेना होगा उस समय आपको पता कर लेना चाहिए दोस्तों कि ब्रूडर जो है इसका वह पुराना हो, तब जा कर के ग्रोथ अच्छा हो जाएगा। नहीं तो बहुत सारे लोग छोटी-छोटी कॉमन कार्प मछलियाँ जो उनके तालाब में बच्चा दे देती हैं उसी को सेल कर देते हैं, तो आपके कॉमन कार्प मछली का ग्रोथ रुक जाता है, बहुत अच्छा ग्रोथ नहीं हो पाता है दोस्तों। सालों साल आपके तालाब में रह जाती है, फिर भी वह 600 ग्राम 700 ग्राम के आसपास ही रह जाती है और फिर वही मछलियाँ आपके तालाब में भी बच्चे देने लगती है, तो ग्रोथ उसका बाधित हो जाता है। इसलिए फ्रेश बीज खरीदने का प्रयास करें, ब्रूडर पुराना हो, 3-4 साल का हो, उसी का बीज खरीदने का प्रयास करें इस कॉमन कार्प मछली का दोस्तों। अब हम बात करते हैं कि अगर आप एक एकड़ में के तालाब में इसका पालन करते हैं दोस्तों, तो लगभग 2 टन तक आप इसका उत्पादन ले सकते हैं। यह एक वजन पुराने वाली मछली के नाम से विख्यात है दोस्तों। जब भी आप हार्वेस्ट कराते हैं और सेल करते हैं दोस्तों, तो यह मछली देखने में तो छोटी लगती है, लेकिन जब इसका माप किया जाता है, माप तौल किया जाता है, वजन किया जाता है, तो यह आपके वजन को बहुत बढ़ा देती है, अपने वजन से आपके आपको प्रॉफिट पहुंचाती है दोस्तों। यह आपके तालाब में भरपूर मात्रा में बच्चे दे देती है दोस्तों। अगला फ़ायदा आपको है कि यह आपके तालाब में भरपूर मात्रा में बच्चे दे देती है। तो अब बच्चे दे देती है तो ठीक है, लेकिन बच्चे को क्या करेंगे, तो उसके लिए हम आपको बताना चाह रहे हैं भाइयों कि अगर कोई बंधु आपसे कॉमन कार्प मछली का सीड लेना चाहे तो आप इसका सीड भी सेल करके अच्छा खासा रकम कमा सकते हैं।
आप कॉमन कार्प का अपने तालाब का सीड बेच करके आप अच्छा खासा मुनाफा दोस्तों कमा सकते हैं। तो यह एक फ़ायदा हो गया। अब हम बात करते हैं आगे क्या फ़ायदा होने वाला है। यह कॉमन कार्प मछली दोस्तों दूसरी मछलियों जैसे आपके तालाब के मिडिल लेयर में या ऊपरी लेयर में जिस मछली का आप पालन करते हैं, उन सारी मछलियों जैसे रोहू, ग्रास कार्प, कतला, वो मछलियाँ जो भी आपके तालाब में बीट करती हैं, वह सारे बीट को यह कॉमन कार्प मछली बड़े ही आराम से अपना भोजन बना लेती हैं और ग्रोथ अच्छा बनाती हैं दोस्तों। तो इस ख्याल से भी यह बहुत अच्छा मछली है दोस्तों, यही फ़ायदा है दोस्तों। अब हम बात करते हैं, चूँकि यह मछली सबसे निचले तली में यानी कि बॉटम में रहती है, इसलिए वहाँ के सरी गली चीज़ों को बड़े ही आराम से यह खाती हैं, जिसका नतीजा क्या होता है कि आपके तालाब में अमोनिया मुक्त रहता है आपका तालाब। वो अमोनिया से जो प्रॉब्लम हो जाता है अनेक किसान भाइयों को, जो लोग भी अपने तालाब में कॉमन कार्प का पालन करते हैं, उनके तालाब में अमोनिया की समस्या न के बराबर होता है भाइयों। और हम आगे इसका फ़ायदा बता रहे हैं, यह कमर्शियल फीड भी खा लेती है और होममेड फीड भी खा लेती है दोस्तों। कमर्शियल फीड जो फैक्ट्री मेड फीड है, उसका जो फ्लोटिंग फीड है वो भी बड़े आराम से खाती है दोस्तों। उसके अलावा होममेड फीड भी खाती है, घर में जो खाना आप फार्म पर जो बनाते हैं उसको भी बड़े आराम से खा लेती है। और एक अलग तरह का बात हम बताने जा रहे हैं कि अगर आपका तालाब आपके घर के पास में है और आप कॉमन कार्प का पालन किए हैं तो आपके किचन में जो भी बचा खोचा सामान रह जाता है दोस्तों, जैसे चावल बच गया, उसके बाद रोटी बच गया, या जो भी चीज़ बच जाता है आपके खाने पीने का सामान, सारे को लेकर के आप अपने तालाब में डलवा दें। बहुत अच्छी तरह से दूसरी मछलियाँ नहीं खाती हैं, कतला रोहू वगैरह नहीं खाएंगी, लेकिन ये कॉमन कार्प मछली सबसे पहले ऊपर आकर के आप देखेंगे कि एक रोटी का टुकड़ा डाल करके देखें, सारा मछलियाँ आपके तालाब में ऊपर आकर के कॉमन कार्प जो होंगी सारी इसको खा जाती है। आगे हम आपका आपको फ़ायदा बताते हैं कि यह मछली जैसे ग्रास कार्प ठंडी के दिनों में भी भोजन करती है, यह कॉमन कार्प मछली भी भोजन कर लेती है, जिसका नतीजा होता है कि इसका ग्रोथ भी हो पाता है ठंडी के दिनों में भी। और दूसरा कि आप छोटे से छोटे तालाब में भी इसका पालन बड़े ही आराम से कर सकते हैं दोस्तों। अब हम बात करते हैं इसको पालने से नुकसान के बारे में। तो दोस्तों हम बता दें कि बहुत ज़्यादा नुकसान नहीं है इसको पालन करने से। यह कॉमन कार्प मछली आपके तालाब में अधिक बच्चे दे देती है, यह भी एक नुकसान है। एक जगह फ़ायदा आपको होता है तो दूसरी जगह नुकसान भी होता है। नुकसान कैसे होता है वो हम बताते हैं। मान लीजिए कि तालाब के तालाब में ज़्यादा बच्चे दे देती है। आप मान लीजिए एक एक करके तालाब में पाँच हज़ार बीज डाले हुए हैं सपोज कीजिए, और यह दस हज़ार बच्चे और दे देती है आपके तालाब में, तो वहाँ तो ऑक्सीजन का प्रॉब्लम हो जाएगा, पीएच का प्रॉब्लम हो जाएगा दोस्तों, भोजन का कमी हो जाएगा आपके तालाब में दूसरी मछलियों के लिए।
तो ज़्यादा बच्चे दे देती हैं। और दूसरा नुकसान यह होता है, हम पहले भी बताए हैं कि इसका जो छोटी मछली, छोटी कौमन कार्प मछली जो भी बच्चे देती हैं उसका ग्रोथ नहीं हो पाता है, डेढ़ सौ ग्राम दो सौ ग्राम का रह जाती है, इसलिए यह एक नुकसान है। दूसरा नुकसान की हम बात करते हैं दोस्तों, जब कभी भी आपको इच्छा होता है कि हम अपने तालाब का सारा मछली का हार्वेस्टिंग कर लें, आप प्रोग्राम बनाते हैं कि सारे मछलियों को हम हार्वेस्टिंग करके पैसे की आवश्यकता है इसको हम सेल कर दें, फिर नया सीड स्टॉक करेंगे और आपके तालाब में पानी रहता है, तो उस पोजीशन में सारी मछलियों के आप नेटिंग के माध्यम से, जाल के माध्यम से हार्वेस्टिंग करा लेते हैं। लेकिन आपको पता होगा यह एक कॉमन कार्प मछली ऐसी है जो आपके तालाब में जाल के माध्यम से अपने तालाब से आप इसका हार्वेस्टिंग नहीं कर पाते हैं। उसके लिए दोस्तों आपको अपने तालाब का पूरे पानी को सूखने का इंतज़ार करना पड़ता है या फिर पंपिंग सेट के माध्यम से आपको अपने तालाब का पूरा पानी निकलवाना पड़ता है, तब जा कर के आप इस कॉमन कार्प मछली को हार्वेस्ट करा पाते हैं। नहीं तो जब भी आप जाल चलाते हैं यह तालाब में, तालाब के तली में जो भी कीचड़ वगैरह रहता है, मड रहता है, उसी में जा कर के छुप जाती है दोस्तों। तो दोस्तों यहीं पर हम वीडियो समाप्त करते हैं। यही कुछ फ़ायदे और नुकसान थे कॉमन कार्प मछली पालने के। अगर वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक करेंगे और चैनल पर अगर नए हैं तो क्या करना है आपको पता है, हम बार-बार क्या कहें दोस्तों। धन्यवाद।